Punjab के प्रभारी Harish Choudhary जी और मैं आज एक विशेष आ, मुद्दा आपके बीच में लेकर आए। मोदी सरकार और भारतीय जनता पार्टी प्रतिशोध की आग में धधक रही है, जल रही है। मोदी सरकार और भारतीय जनता पार्टी दो वर्गों से बदला ले रही है। पहला किसान वर्ग और दूसरा दलित और पिछड़े। तीन सौ अस्सी दिन से अधिक लाखों किसान दिल्ली की ड्योढ़ी पर न्याय मांगते रहे। सात सौ किसानों ने कुर्बानी दी, पर देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी उनको उन किसानों से मिलकर उनके आंसू पोंछने का समय नहीं मिला। आखिर में जब किसान ने वोट की चोट से उपचुनाव में हराया तो काले कानून वापस हुए और अब दलित और पिछड़ों से प्रतिशोध लिया जा रहा है। उत्तर प्रदेश में जो हुआ, जिस प्रकार से दलितों और पिछड़ों ने भारतीय जनता पार्टी को नकारा, जिस प्रकार से Punjab में, उत्तराखंड में दलितों और पिछड़ों ने नकारा, जिस प्रकार से हार सामने दिख रही है, क्योंकि देश के किसान, देश के गरीब, देश के दलित, देश के पिछड़े ने भारतीय जनता पार्टी को बाहर का रास्ता दिखाने का निर्णय कर लिया, तो वैसे वैसे ही भारतीय जनता पार्टी का दलितों पर, पिछड़ों पर, किसानों पर हमला बढ़ता जा रहा है। और Punjab में तो अभी भारतीय जनता पार्टी ने अपना कैंपेन ही शुरू नहीं किया, पर भारतीय जनता पार्टी का election department E D, जो Enforcement Directorate नहीं, मैं कई बार आपको बता चुका, उसका नाम अब बदलकर इलेक्शन डिपार्टमेंट रख दिया गया है, वो अब Punjab में आ गया। आज जिस प्रकार से राजनीतिक बेईमानी की प्रकाष्ठा हुई, राजनीतिक बदले की प्रकाष्ठा हुई, हिंदुस्तान के इकलौते दलित गरीब मुख्यमंत्री से बदला लेने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने अब इलेक्शन डिपार्टमेंट E D को Punjab भेज दिया। किसी पुराने पांच वर्ष पुराने मुकदमे में जिसका चन्नी जी या उनके परिवार से कोई लेना देना भी नहीं, उसके अंदर झूठी संलिप्तता के माध्यम से ये अपने आप में दिखाता है कि बदले की भावना, प्रतिशोध की भावना गरीबों, दलितों और हिंदुस्तान के इकलौते दलित मुख्यमंत्री के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी के मन में धधक रही है।
केस है क्या दोस्तों? केस है कि Congress की सरकार के समय सात मार्च दो हज़ार अठारह को F I R number छब्बीस पुलिस स्टेशन राहो, जिला नवा शहर में दर्ज होती है माइनिंग एक्ट के तहत। उसके अंदर चन्नी जी के किसी रिश्तेदार का नाम नहीं, चन्नी जी के परिवार के किसी सदस्य का नाम नहीं। एक व्यक्ति जिसका नाम है चौंतीस एक्यूज्ड के अंदर, उसका नाम है कुदरत दीप। चालान पेश हो जाता है, केस मुकदमा चल रहा है, चालान के अंदर कुदरत दीप की भूमिका ही नहीं दिखती। आज यह कहा जा रहा है कि ये कुदरत दीप की दोस्ती या जान पहचान भूपेंद्र सिंह हनी नाम के अट्ठाईस साल के नौजवान से थी। वो नौजवान जो अपनी पढ़ाई पूरी करके वापस आया है। भूपेंद्र सिंह हनी सरदार चरणजीत सिंह चन्नी जी की साली का बेटा है, भतीजा है। पर भूपेंद्र सिंह हनी का तो कहीं एफ I R में नाम नहीं। मैं आप सबको पत्रकार मित्रों को जानता हूं, तो कल आप में से या मुझ में से अगर कोई जुर्म कर दे तो क्या आप सब पर भी एफ I R और E D की रेड हो जाएगी? यह कौन सा मापदंड और तरीका नया है? तो इसलिए जब कुछ नहीं मिला, जब राजनीतिक तौर से सारी चीजें खंगाल ली और एक गरीब दलित युवा Punjab के मुख्यमंत्री सरदार चरणजीत सिंह चन्नी के खिलाफ कुछ नहीं मिला, तो इस प्रकार के उल जलूल, बेतुके और बचकाने इल्जामात लेकर भारतीय जनता पार्टी मैदान में आई है। और साथियों, आजकल खूब नूरा कुश्ती चल रही है मोदी जी और केजरीवाल जी में। जब दस पंद्रह मिनट के लिए काफिला रुक जाता है प्रधानमंत्री जी का, तो प्रधानमंत्री की डिफेंस में कौन कूदता है? अरविंद केजरीवाल जी महोदय सबसे पहले चन्नी साहब और उनकी सरकार पर हमलावर हो जाते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल मोदी जी की डिफेंस में खड़े हो जाते हैं। और आज जब ना चन्नी जी को मालूम था, ना पत्रकारों को मालूम था, ना अखबार नवीसों को मालूम था कि E D की रेड होगी, तो E D की रेड होते ही पहला बयान किसका आया? माननीय अरविंद केजरीवाल जी का। लगता है मोदी जी के आजकल डायरेक्ट हॉटलाइन अरविंद केजरीवाल जी से मिली हुई है। दोनों मिलकर Punjab में, उत्तराखंड में और गोवा में नूरा कुश्ती खेल रहे हैं।
एक नाजायज काम करता है और दूसरा उसे सही बताता है। अगर किसान आंदोलन कर रहे थे तो फिर उन किसानों के आंदोलन को नाजायज बताकर चन्नी सरकार पर हमलावर अरविंद केजरीवाल होते हैं। आज भी ED अगर अनाप शनाप रेड कर रही है, बेतुकी, बचकानी, बेबुनियाद, तो सबसे पहले अरविंद केजरीवाल हमला बोलते हैं। परंतु Punjab और पंजाबी और Punjab के हमारे भाई बहन तीन करोड़ से अधिक ये जानते हैं कि केजरीवाल जी और मोदी जी की नूरा किश्ती के मायने क्या हैं। वो इस झांसे में आने वाले नहीं। और मोदी जी, एक बात जान लीजिए, Congress के अनेकों नेताओं पर गुजरात से लेकर और दूर उत्तर पूर्व तक आपने अनेकों बार ED और सीबीआई और इनकम टैक्स और सीबीडीटी इस्तेमाल करके देख ली, परंतु हम ना डरने वाले, ना दबने वाले, ना झुकने वाले। नरेंद्र मोदी जी ने हमला बोला है दलितों के अधिकारों पर, दलितों के सम्मान पर, गरीबों के अधिकारों पर। भारतीय जनता पार्टी और अरविंद केजरीवाल जी को यह हजम नहीं हो रहा कि कैसे एक दलित नौजवान सरदार चरणजीत सिंह चन्नी के तौर पर Punjab के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठ गया। परंतु ये जनता है, तीन करोड़ पंजाबी जो फैसला करेंगे फैसला वही होगा। और इसलिए ये जान लीजिए कि किसानों, दलितों, गरीबों, पिछड़ों पर भारतीय जनता पार्टी आपको इन वर्गों ने नकार दिया है। और कितना भी आक्रमण करें और सुदृढ़ता से ये सारे इस देश के गरीब, इस देश के कामगर, इस देश के मजदूर, इस देश के किसान मजबूती और दृढ़ता से सामने खड़े हो जाएंगे।
पूरा देश जान रहा है, तमाम आप लोगों के मीडिया द्वारा सर्वे एक ही बात उल्लेख कर रही है कि सबसे अगर किसी की लोकप्रियता है, सबसे पॉपुलर अगर कोई Punjab में है, वो चरणजीत सिंह चन्नी। भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी की सरकार Punjab से कितना देशपूर्ण रवैया रखती है वो भी पूरी देश अच्छी तरह से जानता है। किसान आंदोलन के वक्त Punjab और पंजाबियों को दबाने की कोशिश करी गई, बदनाम करने की कोशिश करी। कई तरह के हथियार जो आज हम ED के तौर पर देख रहे हैं वो इस्तेमाल किए गए, पर Punjab और पंजाबी और Punjabiyat मजबूती से खड़ी रही।
Bharatiya Janata party भूल कर रही है, ये कैप्टन अमरिंदर सिंह जी नहीं है, ये चरणजीत सिंह चन्नी है। ये चरणजीत सिंह जी चन्नी को डराना और मिटाने का जो प्रयास कर रहे हैं, ये उनकी बड़ी भूल है। चरणजीत सिंह चन्नी मजबूती से Punjab के लिए खड़े हैं, खड़े रहेंगे। जो एक सौ ग्यारह दिन की सरकार चरणजीत सिंह चन्नी ने चलाई, उससे ये बौखलाहट बढ़ी। आज Congress वहां सरकार बनाने के लिए जा रही है, इसलिए बौखलाहट बढ़ी। यह आम आदमी पार्टी, अरविंद केजरीवाल और नरेंद्र मोदी जी की सरकार का जो मिला जुला, पहले तो Punjab को बदनाम किया गया कि ये जो पॉल्यूशन हो रहा है यहाँ, ये Punjab के किसानों द्वारा हो रहा है। दिल्ली के अंदर किसान आंदोलन के अंदर बदनाम किया गया Punjab को। प्रधानमंत्री की जो यात्रा Punjab में हुई, उसमें पंजाबियों को बदनाम किया गया। चरणजीत सिंह चन्नी की क्या गलती? आज सत्तर हजार कुर्सियां, अगर पंजाबी उस सत्तर हजार कुर्सियों के अंदर सात सौ आई, तो ये कोई चरणजीत सिंह चन्नी की गलती नहीं। वो कुर्सियां भरनी चरणजीत चन्नी की जिम्मेवारी नहीं थी। एक ऐसी हालात बनानी जिसमें Punjab के लोगों के ऊपर लाठीचार्ज कराना और गोलियां चलानी, उसके अंदर चरणजीत सिंह चन्नी Punjab के साथ खड़े रहे। उस पूरी जो घटनाक्रम हुए उसके अंदर निष्पक्ष तौर पर Punjab के साथ खड़े रहे, ये उनका कोई दोष नहीं। ED द्वारा जो आज रेड की गई, जिस रेड से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष तौर के ऊपर चरणजीत सिंह जी चन्नी, Congress के किसी नेता और कार्यकर्ता का कोई भी जुड़ाव नहीं है। ये फेक रेड जिसे दबाव Congress के ऊपर लगातार Congress के नेताओं और कार्यकर्ताओं के ऊपर केंद्र सरकार द्वारा दबाव, हाँ कुछ नेता है उस दबाव के अंदर भारतीय जनता पार्टी उन्होंने ज्वाइन कर ली है, पर चरणजीत सिंह चन्नी और तमाम Congress के नेता कितना भी दबाने की कोशिश करेंगे, मजबूती से Punjab के साथ खड़े रहेंगे। आज अरविंद केजरीवाल जी Punjab के साथ खड़े नहीं रहकर भारतीय जनता पार्टी की बी टीम के तौर के ऊपर जो उनको मदद कर रहे हैं, हर वक्त मदद कर रहे हैं। प्रधानमंत्री की यात्रा के संदर्भ में भी उनका Punjab के साथ खड़ा नहीं रहना एक दुर्भाग्यपूर्ण उनका स्टैंड था। आज भी जो फेक रेड, जो नई नया हथियार नहीं है भारतीय जनता पार्टी का, शरद पवार के सामने इस हथियार का उपयोग हुआ, ममता बनर्जी के सामने इस हथियार का उपयोग हुआ, Akhilesh Yadav के सामने इस हथियार का उपयोग हो रहा है। Punjab के लोग बहुत जागरूक हैं। आने वाले चुनाव के अंदर केंद्र सरकार और भारतीय जनता पार्टी और अरविंद केजरीवाल और इनका गठबंधन को मजबूती से जवाब देंगे चुनाव में मत के माध्यम से, यही मैं कहना चाहता हूं। Congress चरणजीत सिंह चन्नी के साथ में है, Congress Punjab के साथ में है, Congress Punjabiyat के साथ में खड़ी है, मजबूती से खड़ी रहेगी।
Sir, my question is to Mister Harish, uh, because he says that Mister Channi is popular. Does that mean that he is the prime, uh, chief ministerial candidate because you are going to uh, in this election?
ये सवाल ही chief minister candidate का आज सवाल ही नहीं। आज सवाल ये है कि क्या भारत सरकार, भारतीय जनता पार्टी, अरविंद केजरीवाल इस तरह का कृत्य कर कर Punjab को दबा सकते हैं या चरणजीत चन्नी को दबा सकते हैं? उत्तर यह है, नहीं तो Punjab को दबा सकते हैं, नहीं चरणजीत सिंह चन्नी को दबा सकते हैं। ये मुख्यमंत्री का उम्मीदवार, कौन सरकार बनाई, ये सब गौण है। सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या Punjab को कोई दबा सकता है? इतिहास गवाह है कि Punjab को किसी ने दबाया नहीं है। तो ये सोच कि Punjab को दबा देंगे,
Thank you.
सर आज सर आज आम आदमी पार्टी के संयोजक ने भगवंत मान को सीएम पद का चेहरा घोषित कर दिया है।
ये उनकी सोच गलत है।
Punjab के कई आपके सोशल मीडिया के हैंडल हैं, वहाँ का I N C का भी हैंडल और यूथ Congress का भी हैंडल, जो परमजीत सिंह चन्नी को ही एक फेस की तरह प्रकट कर रहा है, लेकिन औपचारिक घोषणा से परहेज क्यों किया जा रहा है?
आदरणीय साथी, एक Haryana की कहावत है, राजस्थान की भी, आ, और और उसे पंजाबी में भी कहा जा सकता है, घर की बही काका लिखड़ियां। अगर आप समझ पाएं तो खड़ी बोली की है, घर की बही काका लिखड़ियां। किसने वोट डाली भैया, कहां वोट पड़ी, कौन सा इलेक्शन कमीशन था, किसने उन वोटों की गिनती की, आप अपने घर में कुछ भी लिख लीजिए, उसके मायने क्या हैं। वोट डालेंगे, ये एक बार फिर Punjab के लोगों की बुद्धिमत्ता, उनके शौर्य, उनकी बहादुरी, उनकी अकल, उनके गुण का अपमान कर रहे हैं। क्या केजरीवाल जी नहीं जानते कि वोट केवल वोट केवल बीस फरवरी को पड़नी है और बीस फरवरी को Punjab के तीन करोड़ से अधिक लोग निर्णय करेंगे कि कौन Punjab का अगुवा होगा।